हालो फेंस अरदीदा व्लॉगिंग में आप लोग का स्वागत है कैसे हो आप लोग आवाज नहीं निकल रही है हालत मेरा ऐसा ही खराब है इतना ठंड है फ्रेंस क्या बताएं मेरे उस साइड में पूरा पूरा जगा खाली है और यह पर प्लोट वाई सेल हुआ था तो हम ल घर बनाया अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है इसमें पेंट देखिए प्रेंस पेंट वगरा नहीं चड़ा है जो वाइट सिमेंट होता है न वहीं चड़ा के रख दिया है बाद में हम करेंगे और क्यों नहीं किया हम लोगोंने पेंट या तो फिर फ्लोर फ्लोर जैसे ट खुला हुआ है और उसी के प्लोट का एंड जब ही होता है तभी वहाँ पर जील है और उसका ठंडा हवा आता है क्या बताएं फ्रेंस बहुत ही ठंड है बहुत गादा ही ठंड है तो देखिए ना एक स्वेटार शॉल और देखिए तो पर दिखाए यह देखिए थोड़ा कोटसुल का ड्रेस पहना है तो तीनो गरम पहने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा ही ठंड लग रही है मने हालत देखिए मेरा तो अभी शाम हो गई है और शाम क्या रात हो गई आप लोग तो जानते हो थोड़ा लेट हो मैं तो लेट हो गई है तो हम लोग उने सोचा मे किछन में देखते हैं वहां पर चाना चूर और मुरी है कि बाकी तो सब घर में रहता ही है सुच अप के्ट्रिया मैं ने बेड्रूम का लाइव है तो किछन में चलते है किछन में जाने के वारत भी आप लगों के साथ मुझे करते हैं तो देखें फ्रेंज यहां पर मुरी है मुरी दिविटा खोल मा एक देखाई यह पर चाना चूल है तो चलिए जाल मुरी बनाते हैं देखें तो चलिए जाल मुरी बनाते हैं तो चलिए जाल मुरी बनाते हैं तो चलिए जाल मुरी बनाते हैं तो चलिए जाल मुरी बनाते है तो देखिए अभी चना चूर दे रही है तो चलिए देखिए चना चूर दिया मूरी और बाद बाद की इंगरिएंस भी ढलते है तो आईए थोड़ा ब्लैक साल ले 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 लेते है फ्रेंज्स काने में बहुत इं मी लेगता है इसमें हम मूरी रखते हैं ये बहुत पुराना हो गया है, कोई बात में चल रहा है फ्रेंस जब खराब हो जाएगा तभी हम फचेंगी Kalan यह जो अभी हो, यह थो बना तपां की बईया है अच्छ भी है धोडा पुराना हो गया है जैसे इसकी उमड़ है पाप छे सार होगा तो चली है यह अभी चलेगा देखिए नीचे बला भी खीक है उपर बला भी खीक है अभी यह चलेगा इसके हालत खुर खराब हो गया है कोई मेटी बूल रही थी तो मैंने सुचा आप लोग के साथ भी शेयर करते हैं कुछ लाए थे शायद हास में तो मैंने सुचा यह अच्छा है बढ़ा भी है काफी देखिए थोड़ा इसको क्या है देखिए पीच को ठीटा हो गया हुआ तो चलिए फेंस ओ सरसू कतेल देना तो देखिए फ्रेंस मिर्ची ले लेते हैं और यह पर से थोड़ा सा आरे एकने देखा ना यह पर से थोड़ा सा धनिया बत्ता भी ले लेंगे देखिए तो आ गए है हम गैरेच में आप लोग अगर मेरे ब्लॉग चैनल देखो तो जानते हो मैं सबजी और थोड़ा टेखिमार ब्लॉग मेरे है दो हम खजिए अब काट लेते हैं मेरे की लोग नहीं पर धनी पर दो घस्रूम में पर चाहेंगे नहीं पर तुलिन तbaby यहोग ग्प एड़रूम मेरा बेडरूम है इस हम लगों कवा। तो आ तो पर तो रहक़े है schon तो आप लोग जब जाते हैं उस बेडरू में तरही उस करते हैं जब हम लोग तीवी देखने के लिए जाएंगे अमा अतात्री कर तो में सीरियाल शुरू हो ज़गा तो अभी धरिया पत्ता काट लिते हैं देखिए हम बेंगोली लोग अचलाली तो आप दढ़ा उधारा वोटिके मदद्स पिकाच़ते हैं जो छूरी बहुत ही कम जाए चूरी पंचली आड़ी टो बेंगोली तो छाभी अलिजितों यह पर नाइफ सरी कम जोमा डम जो है कल हैं यतमा सिसे होटाभी नहीं है तो छोरी रूश्लाना मतम walks कोई जरूरत नहीं है जितना आता है हिंदी बोलते हैं बाकी जो है आप लोग हम मुझे सिखाते जिएगा और बाकी जो है हम वो इंग्लिश में चला देंके जालबेशी खाती है ना ना बाबा हमेश होते नहीं हो तो अमा आए शोशा आठी ना शोशा बाबा आठी बुलेगा चाहिए मेरी बेटी को तीखा बहुत कम पसंद है मगर खाती है ऐसा नहीं है अगर मैं अन्दा फ्राइ करू उसमें मेरे लिए अलग से तीखा बनाऊ तो वो बना खालती है और उसके लिए थोड़ा फिका बनाते है यूँके वो तीखा उतना पसंद नहीं करती है आपके इसा फिका फिका बनाते है अन्दा जब फ्राइ करते है या तो फिस चिकन जब बनाते है तब उसको तीखा चाहिए मनी पता ने दिवा किस तरत का है मनी टाइप का है अच्छा मैं एक्टे लॉंका दीची दाले है दारास्ची आपी है ना मुर्मा ठांगते हीलते बात्चे ना बहुत ठांट पड़ी है आपको क्या बताए एक तम हर बक्त ना हर बक्त ना कमलोर कर अगर हम सोई देना बहुत बढ़िया लगता है आज हज रहे है आज पता है आज हजबन चले गए उनका शिलिगुरी में पोस्टिंग है आप लोग जो जानते हो देखा मैंने बताया आप लोगों को करती नहीं कोई मेरा ब्लॉग नहीं देखता है इतना खराब लगता है कोई बात नहीं है थोड़ा ताइम तो लगे गा कोई बात नहीं है तो आज हजबन चले गए शिलिगुरी तो सुभे के टाइम फ्रेंज इतना वीजी थी अप लोग सोच नहीं सकते हजबन एक बज़े घर से निकल गए एक बज़े घर से निकल गए उसी ताइक सुभे सुभे उठे बाजार कहे थे सबजी बाजार चिकन वगड़ा भी लाए ग्रीन वजटेबल भी लाए उसी के साथ उसको सुभे का जो बेक्फस्त बना के दिया फिर वो ट्रेंड में जाएंगे तो ट्रेंड के लिए रात का जो डिनर है फिर एकी साथ हम दोगों का भी बना लिया था उसी दाई फिर दो पर को चिकन बनाया था चिकन भी खाए फिर मुली है ना मुली की साग होता है मुली की साग भी बनाई चिकन बनाई और घर भी साब किया आप सोच नहीं सकते आप लगो को बहुत कम बोल रहे हैं कि जहाता कॉपड मोधनीका च्छादा किना पी आप AZ जादा काम होंती है न फिरल ऑफकेड न मैं अपडते है च्छत पर शक्री तो साफ करना पड़ता हैं मैं बहुत बहुत काम करना पता है फ्रेंस आप सोच नहीं सकते देखिए लेक्वाद को के आया है तो चलिए घर में चलते हैं बेडरूमें बैठ कर खाते खाते अप लोग के साथ थुरसी बाते करते है देखिए जैन यह भी जम गया है ठंड में इबनिंग की टाइम ऐसे स्नैक्स बना के खाईए बहुत ही जल्द हम भी कुकिंग चैनल में जालमूरी का रेसिपी देगे अभी तक मैंने जालमूरी का रेसिपी नहीं दिया है देंगे टाइम नहीं मिल्दा है बहुत ही जल्द देंगे जब देंगे आप लोग को बता देंगे तो चलिए खाते खाते आप लोग साथ बाते करते हैं अभी आ गया है तीवी वाले रूब में यह बेट देखिए आप लोग समझ जाओगे तो अभी हम जालमूरी खाएंगे जालमूरी खाते खाते मेरे यह बाते करने में तकलीफ हो रही है अचिलिए जब ठंड पढती है मेरा गाल फूल जाता है तो इसी वज़े से थोड़ा प्रोब्लम हो रही है तो कोई बात नहीं अभी जालमूरी खाते खाते हम लोग क्या करेंगे तीवी देखेंगे तो आप लोगों को मैंने बोला नहीं है आज एए हम लोग एक साथ जालमुरी खाएंगे आज हजबन सिरीगुरी चले गए है तो वही बोल रही थी मैं मुझे कब लेके जाओगे क्योंकि मैं जहाँ जहाँ घूमने जाती हूँ जब से मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है जहाँ हम घूमने जाते हैं वही जगे के ब्लोगिंग चैनल हम छोडते हैं तो आप लोगों काभी घुल्प हो जाता है आप लोग भी कोई घूमने जाता है तो पहले थोड़ा देख लेते हैं थोड़ा और कोई कोई घुमने नहीं जाता है मगर घर बठे बठे ही देखते है तो दोनों ही फाइदा है तो इसी बजल से हम लोग जाएंगे वो अपर से शायद दाडजीलिंग और शिली गुडी दोनों का ही ब्लॉग हम छोड़ेंगे अभी नहीं फेबरारी लास्ट या तो फिर माँने में और अगर इसी बिच हस्बेट आ गये कोलकता कोस्टिंग लेकर तब तो हो गया कुछ नहीं दिखा पाएंगे हम और फिर उसके पाद पता ने कब मगर हस्बन ने बोला अगर फेबररी या तो फिर मार्च महिना में दार्जिरिंग और शिरिकुरी गए तूर के लिए हम जाएंगे फिर उसके बाद हम लोग गैंटॉक जाएंगे तो अगर गए तो आप लोगों के साथ टोटली शेयर करेंगे मेरे वीडियो अगर स्क्रॉल करें आप लोग देख साते हो मैं रिसेंट पूरी भी गई थी जिस्ट समर टाइम में उसी टाइम में वहापर चीपेस्ट होटेल के बारे में भी आप लोगों के साथ शेयर किया है तो अगर आप लोग पूरी जाना चाहते हो या तो फिर पूरी कैसा लग रहा है अभी कोड़ना के टाइम में वह भी देख सकते हो जिस्ट स्क्रॉल किजिए नीचे आप लोगों को देखने में मिल जाएगा वहाँ पर जितनी भी मैंने जगा प्लेस विजिट किया है टोटली हमने आप लोगों के साथ शेयर किया है तो वही सोच रही थी हम आप लोगों को बता दे कोई कोई फ्रिंस नहीं जानता है तो बता देते हैं थोड़ा खाते हैं धनिया पत्ता इस विंडर सेजन में धनिया पत्ता कि जो जो सबजी है आप लोगों खा सकते हैं अपनी कोकिंग चैनल पर आड़ा दिता कोकिंग ठाइब किजिए यूट्यूब सर्च पर आजाएगा वाप लोग जाएए वराइटी कोकिंग आप लोग सीख सकते हों क्योंकिए सब फ्रेंड्स को कोकिंग करना नहीं आता इवन सबजी को भी कैसे काटते हैं तोटली मैंने कोई अगर ऐसा होता है ना अचली क्या है ममी पापा बहुत लाट से अपनी बेटी को पालते हैं तो शादी से पहले वह सब कुकिंग या तो फिर कुछ में काम नहीं करते हैं तो वही सब फ्रेंड्स मेरे चैनल में जा सकते हों मैं टोटली शेयर करती हूं आप लोग घर की ही चीज से कैसे बहुत ही टेस्टी खाना वाना सकते हो टोटली शेयर किया है तो उसका लाब जरूर उठाइए अरादीता कुकिंग मन भूले इवन मेरे एक ब्यूटी टीप्स चैनल भी है अरादीता ब्यूटी टीप्स उस पर मैं ब्यूटी शेयर करती हूं अगर अभी क्या है फ्रेंस अभी कुछ दीन जब से विंटर सिजन परा है तब से मैं स्टॉप कर दिया है मेरा थोड़ा ठंड का प्रॉब्लेम है जैसे अभी देखें मैं बोल रही थी ना यह थोड़ा हलका फूल गया है क्योंकि थंड पढ़ गया है तो अभी ब्यूटी टीप्स में क्या होता है जैसे टमाटरी हो तो अगर हम बनाते है ब्यूटी रेसिपी तो उसको लगा कर दिखाना पड़ता है वाकिई काम करते है कर नहीं अभी बार बार मुझ को धोना पड़ता है तो फेश वास बार बार करने से मेरा ठंड लग जाता है बहुत जादा तो इसलिए मेरे हजबन बोले फिर समाट जब आएगा तब आप तिखाना अभी बंद कर दो तो वापर थोड़ा बहुत शेयर किया है वह सब भी आप लोग बेख सरते हैं लास्ट में हम बोल बोल कर सभी से बोलते थे शेयर नहीं किया फेश पर नहीं लगाए ऐसे ही बोलते है आप लोग यह यह करो मगर वह ज्यादा पसंद नहीं कर रहे है मैंने तो वही देखा क्योंकि वीव उस पर बहुत कम ही आ रही है तो मैंने हस्बिन को बोला तो थीक है कोई बात नहीं है तुम एक काम करो तुम विंटर जैसे ही खतम हो तब से फिर से स्टार्ट करो मेरा थंड की प्रॉबलम मुझे बहुत जाद ही थंड लग जाता है तो ऐसा ही हालत है जिन लोगों का अलर्जी का प्रॉबलम है मेरे वीडियो अगर आप लोग देखते हो तो आप लोग जान पाओगे मेरे पहले मैं जब स्टार्ट कियाता मैंने तब आप लोगों के साथ शेयर भी कियाता मेरा अलर्जी है तो जिन लोगों का अलर्जी का प्रॉबलम है उन लोगों का थंड भी बहुत जादा लग जाती है मैंने छोटे-छोटे ऐसे ही फाल तू हवा आई थोड़ा थंडा हवा आया थंड लग गया ऐसे टाइप का होता है तो खाते है फ्रेंट अज इतना बिजी थी फ्रेंट मैंने आप लोगों के साथ कोई भी वीडियो बनाने के लाइक नहीं थी थक गई थी मंगर देली का एक वीडियो तो देना ही है इसलिए मैंने सोचा इवनिंग ताइम में जब हम स्नैक्स वगेरा कुछ बनाएंगे तभी आप लोगों के साथ थोड़ा से बात भी कर लेंगे और बता देंगे हस्बन चले गए है अभी ताइम भी बहुत लेंदी हो गई है उसी अचाती है से कर fulfilled सेके टर से बद करें के गरें कि ऊपधी बनाऊ संचाती कर लेया है तो ठीक है अभी खा लेते है है आने के पाद आप आप लोगों के साथ अअशित करेंगे नहीं तो बलोग भूती बढ़ा हो जाएगा और आप लोग भी अबा जाय движ देखिए फ्रेंड्स यहाँ पानी गरम करने के लिए पैठा दिया है मुरी तो खाना हो गया है यहाँ इतना दर्थ कर रहा है तो हजबेन को कॉल किया था मैंने तो उसने बोला ठांगे मज़े से है तो बोले तुरंथी गरम पानी पीओ उसके बाद ठीक हो जाएगी तो मैंने बोला ठीक है तो आप देखी सकते हो मैं कीचेन में आ गई हूँ तो पानी गरम करने के लिए बैठा दिया है फिर पानी पीएँगे तो बात करने में भी बहुत ही तकलीफ हो रही है तो आज इतना ही फ्रेंड्स आज ज़्यादा नहीं बात करेंगे और ज़्यादा ब्लॉग भी नहीं रिखाएंगे आज बहुत ही ठके हुए है एक्छली डेली का ब्लॉग तो देना ही पड़ता है आज ब्लॉग बनाएंगे तभी हम कल छोड़ पाएंगे और आप लोग देख पाऊगे तो डेली का ब्लॉग तो देना ही है इसलिए मैंने यह किया है अंदर वाला पोर्शन आप देख सकते हो फूल जया है मेरा इया पर बहुत ही दर्द हो रहा है और बाते करने में भी ना एक खलका पेन होदा है बाते करने में भी बहुत दिल में आपके दिल में थोरी सी जगा इतनी सी जगा भी हो तो मेरे लिए थोड़ा जगा देजिए जहां पर मैं रह सकती हूँ आप लोगों के प्यार के वज़े से हम आते हैं थोरी से ही फ्रेंड से ही देखते हैं मगर मुझे बहुत अच्छा लगता है तो वही हम बोल आपको ओपनली बोल रहे हैं जैसे आप क्या मेरे सब फ्रेंशीब करना चाहूँ के तो ज़िए मेरे ब्लॉग चनल पर आईए मेरे साथ वने रहे है तो चलते हैं फ्रेंज मिलते हैं पिकल एक नए ब्लॉग के साथ खुश रहे हैं भगवार के आशी बत से आप लोगों का भाई तो मंगगों